दोस्तों, अगर आप एक ऐसे कनेक्शन के बारे में सोच रहे हैं जैसे कि आप घर पर कूलर को यूज़ करते हैं और आप इन्वर्टर है उससे पंखे को भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आप चाहते हैं कि जैसे ही लाइट जाए तो लाइट जाने के बाद जो आपका कूलर है वो बंद हो जाएगा। तो आप चाहते हैं कि हमारा जो पंखा है जो इन्वर्टर से चल रहा है वो अपने आप स्टार्ट हो जाए, हमें अप, उसको स्टार्ट ना करना पड़े, अपने आप स्टार्ट हो जाए। और जैसे ही दोबारा लाइट आए तो जो हमारा पंखा है वो अपने आप ऑफ हो जाए और हमारा कूलर है वो चालू हो जाए। क्योंकि ये पर, जब लाइट कटती है तो इससे हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। जब हम रात में सो रहे होते हैं इसमें हम बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं, क्योंकि जैसे ही लाइट जाती है तो हमें पंखे को दोबारा ऑन करना होता है, क्योंकि कूलर हमारा बंद हो जाएगा तो हमें पंखे को ऑन करना होता है। और फिर दोबारा जब लाइट आ जाती है तो उसके बाद हमें पंखे को ऑफ भी करना होता है। तो इससे क्या होता है, रात में हमें बार बार जागना पड़ता है अगर रात में लाइट बार बार कट रही है। तो इसीलिए हम चाहते हैं कि एक ऐसा कनेक्शन हो जाए जिससे हमें बार बार जागना ना पड़े और हमें पता भी नहीं चले लाइट आए और जाए और पंखा है वो हमारा अपने आप ऑन ऑफ होता रहे। तो इसके लिए आपको दोनों को एक साथ भी नहीं चलाना पड़ेगा, जिससे आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो भी कम आएगा। तो आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी कनेक्शन के बारे में बताने वाले हैं जिससे आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। और ये कनेक्शन इतना इजी है, अगर आप इलेक्ट्रीशियन भी नहीं हैं, आ, आप एक नॉर्मल पर्सन हैं, तब भी आप इस कनेक्शन को अपने घर पर आसानी से कर सकते हैं। तो अगर आप ये कनेक्शन को जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पर इस प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं जो आपको बहुत ही काम आ सकती हैं। तो इस कनेक्शन को करने के लिए हमें एक कॉन्टैक्टर की ज़रूरत पड़ेगी। कॉन्टैक्टर के बारे में सब लोग जानते होंगे, और अगर आप नहीं जानते तो देखिए इस प्रकार का कॉन्टैक्टर होता है जो कि आपको मार्केट में भी मिल जाएगा या आप इसको ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। तो अगर आप जब इसको परचेस करें तो आपको एक चीज़ ज़रूर देखनी है कि इसमें आपका एनसी पॉइंट ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। तो इसके द्वारा ही हमें इसके कनेक्शन को करना है। तो सबसे पहले हम आपको कॉन्टैक्टर के कुछ पॉइंट को बता देते हैं जिसको हमें यूज़ करना है, ठीक है, इस कनेक्शन में। तो देखिए सबसे पहले ये पॉइंट है, ये वन और ये टू, ये हमारा इसमें कॉन्टैक्टर को हमें सप्लाई देना है। इसकी ये कॉइल रहेगी, इसी के द्वारा हमारा कॉन्टैक्टर है वो ऑन ऑफ होगा। तो हमें यहाँ पर न्यूट्रल फेज की सप्लाई देनी होती है, ठीक है। दो पॉइंट हमें ये यूज़ करना है और ये पॉइंट, ठीक है, ये ये पॉइंट और ये एक पॉइंट, यहाँ से हमें ये दोनों पॉइंट यूज़ करने हैं। और इसके बाद हमारा ये एनसी पॉइंट है, इसको यूज़ करना है। तो हमें इतने ही इसमें पॉइंट को यूज़ करना है इस कॉन्टैक्टर में। तो अगर आप इसके कनेक्शन को करें, अगर आप चाहते हैं कि कॉन्टैक्टर के पहले हमारा एक स्विच या एमसीबी हो तो आप वो भी लगा सकते हैं। अगर आप नहीं लगाना चाहते तो डायरेक्ट भी कनेक्शन कर सकते हैं। तो अगर आप इससे लगाएंगे तो आप यहीं से दोनों को ऑफ भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि पंखा भी ना चले, आपका कूलर भी नहीं चले, तो आप यहाँ से भी इसको ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको यूज़ करेंगे।
तो आपको एक स्विच लेना है या आप एमसीबी लेंगे जो भी हो। तो हमने यहाँ पर स्विच लिया और इस स्विच में हमारा मेन फेस आएगा, जो हमारी सप्लाई आ रही है वो फेस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने फेस को कनेक्ट कर दिया और यहाँ से इसका स्विच का दूसरा पॉइंट है, इससे हमें ये फेस सप्लाई को ले जाके जो हमारा कॉन्टेक्टर है उसके ए वन पर देना होगा, ठीक है। आप ए टू पर भी दे सकते हैं, जो भी आपको सरल लगे आप उसमें दे दें, ठीक है। और उसके बाद आपको ये फेस है उसी से शॉर्ट करके आपको यहाँ पर भी देना होगा ये पॉइंट पर, एल वन पर, ठीक है। इसमें से आप तीनों में से किसी को भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आपको जो अच्छा लगे वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया, तो आपका जो मेन फेस आ रहा है वो यहाँ तक आया और यहाँ से आपका कॉन्टेक्टर के इस पॉइंट पर भी आ गया है। इसके बाद आपको क्या करना है कि एक न्यूट्रल पॉइंट जो रहेगा आपको न्यूट्रल पॉइंट को कनेक्ट कर देना है इसके ए टू पॉइंट पर, ठीक है, जिससे ये कॉइल को न्यूट्रल फेस सप्लाई मिल जाएगी। और इसके बाद आपका इन्वर्टर का एक वायर आएगा और उस वायर को आपको कनेक्ट कर देना है, ये जो आपका एनसी पॉइंट है इसके एक टर्मिनल पर इसको कनेक्ट कर देना है। और इसके बाद आपका ये यहाँ के कनेक्शन कंप्लीट हो जाते हैं। और इसके बाद आपको करना है जो आपका पंखा है और कूलर है उसके कनेक्शन, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जैसे आपका ये कूलर लगा हुआ है, कूलर के लिए आपने ये बोर्ड लगा के रखा है, इससे आप इसको ऑन ऑफ करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से एक वायर निकालोगे और इस वायर को ले जाके आपका जो भी स्विच लगा हुआ है इस स्विच में जो पहले से वायर आ रहा था उसको आपको निकाल देना है और इस वायर को उसमें कनेक्ट कर देना है। तो इससे क्या होगा कि जो हमारा ये स्विच था इसमें अब फेस आ जाएगा हमारे कॉन्टेक्टर के द्वारा, ठीक है। अभी डायरेक्ट आ रहा था, अब ये कॉन्टेक्टर के द्वारा यहाँ पर फेस पहुंच जाएगा, ठीक है। और इसके बाद आपको क्या करना है, जो आपका इन्वर्टर वाला वायर यहाँ तक आ रहा था तो इस पॉइंट से आपको इन्वर्टर का वायर को उठाना है और इस पॉइंट को ले जाना है जो भी स्विच से आप पंखे को चलाते हैं इन्वर्टर से, तो उस इन्वर्टर वायर को आपको वहाँ से डिस्कनेक्ट कर देना है उस स्विच के लिए और इसको आपको यहाँ से लगा देना है, ठीक है। इस स्विच को स्विच में आपको दे देना है, जिससे कि आपका स्विच में फेस पहुंच जाएगा कॉन्टेक्टर के द्वारा, ठीक है, इन्वर्टर वाला। तो ये कनेक्शन आपके कंप्लीट हो जाते हैं और यहाँ पर न्यूट्रल पहले ही रहेगा ये, और यहाँ पर पंखे को भी न्यूट्रल पहले से मिलेगा, आपको यहाँ से सिर्फ फेस को देना है। तो ये आपके कनेक्शन कंप्लीट हो जाते हैं। तो देखिए ये वर्क कैसे करता है। तो देखिए जैसे अभी लाइट आ रही है तो ये जो कॉइल को सप्लाई मिलेगी तो ये कॉन्टेक्टर है वो हमारा चालू रहेगा, ठीक है। कॉन्टेक्टर चालू रहेगा तो तब ये जो पॉइंट है ये आपस में अंदर शॉर्ट रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से जो फेस है वो निकल के सीधा हमारा कूलर तक आ जाएगा और कूलर हमारा यहाँ से चालू रहेगा। तो जैसे ही हमारा कूलर जो लाइट है वो जाती है तो ये जो कॉन्टैक्ट है वो यहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएगा। जब ये डिस्कनेक्ट होगा तो ये हमारा एनसी पॉइंट है नॉर्मली क्लोज, तो जब ये कॉन्टेक्टर बंद रहेगा तो यहाँ से ये शॉर्ट रहेगा, ठीक है। ये शॉर्ट रहेगा तो यहाँ से जैसे ही ये बंद होगा हमारा लाइट जाएगी तो ये कॉन्टैक्ट है वो आप ये यहाँ से शॉर्ट हो जाएगा, तो ये यहाँ से हमारा जो पंखा है वो चालू हो जाएगा।
तो आपको इसको चालू करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जैसे ही लाइट जाएगी आपका जो पंखा है वो अपने आप स्टार्ट हो जाएगा। और फिर जैसे ही लाइट दोबारा आती है तो फिर लाइट जब आएगी तो ये कॉन्टैक्ट है वो शॉर्ट हो जाएगा और ये है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो आपका पंखा ऑफ हो जाएगा और जो आपका कूलर है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये वर्क करता है, तो जिससे आप बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होंगे। आपका जो रात में सो रहे होंगे आपको पता भी नहीं चलेगा कितने बार लाइट आई कितने बार गई, आपका जो पंखा है वो अपने आप स्टार्ट भी हो जाएगा और जैसे लाइट आएगी आपका पंखा अपने आप बंद भी हो जाएगा।